नींबू की हस्त बहार। जी हाँ, प्रत्येक किसान का सपना होता है कि वो नींबू की हस्त बहार ले, क्योंकि यह फसल मार्च, अप्रैल, मई में आती है और उस समय नींबू के भाव सबसे अधिक मिलते हैं। परंतु क्या यह संभव है? जी हाँ, संभव भी है और असंभव भी है। ये क्यों है, आज मैं इस वीडियो में आपको ये सब बातें बताऊंगा। जब भी किसान भाई मुझसे पेड़ मांगते हैं तो वो कहते हैं हमें नींबू की वो प्रजाति चाहिए जो गर्मियों में फसल देती है। जी हाँ, सभी नींबू की प्रजाति गर्मियों में फसल देती है, केवल एक को छोड़कर जो है पाकिस्तानी नींबू, जिसे हम कुंभकाट भी कहते हैं। किसान साथियों, आप सबको पता है कि इस बार पूरे सितंबर माह में बारिश हुई है, लगभग भारतवर्ष के अधिकांश क्षेत्रों में। मेरे यहाँ भी पूरे सितंबर अब की बार इतनी बारिश हुई है कि मैंने पिछले तीन वर्षों से जब से मैं बागवानी कर रहा हूँ नहीं देखी है। आप सबको पता है कि सितंबर माह में हम हस्त बहार की तैयारी शुरू करते हैं, यानी कि पानी बंद कर देते हैं, खोरा लगाते हैं और हम पौधों को ताव देते हैं। अब जब सितंबर माह में बारिश हो गई तो हमारा सारा सिस्टम गड़बड़ा गया। अब हम इसको कैसे सुधारेंगे, आज की वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे। आवश्यकता आविष्कार की जननी है। जी हाँ, सबको पता है जब आपको आवश्यकता होती है तभी आप किसी चीज़ की खोज करते हैं। हम आपको आज ये बताएंगे कि अगर आप सितंबर माह में ताव नहीं दे सके तो अब आप फसल हस्त बहार की किस प्रकार लेंगे। मैंने यह बाग मेरा देखिए, इसमें मैंने अक्टूबर माह में, मेरे यहाँ अक्टूबर में बारिश नहीं हुई थी, केवल पिछले तीन दिनों में बारिश हुई है। यानी कि 18 तारीख से लेकर 18-19 तारीख को मेरे यहाँ बारिश हुई है। और जब तक मैंने पहले इस खेत की, ये देखिए, ये पूरी गुड़ाई करवा दी थी। आप देखिए अच्छी तरह इसमें टीलर चलवाया था। और ये जो बड़े पेड़ हैं मेरे, ये देखिए, ये बड़े पेड़ हैं जिनसे मैं हस्त बहार की फसल लेना चाह रहा था, इनमें मैंने यहाँ पर खोरा लगवा, गहरी खुदाई कराई। और जिस दिन मैंने इसको यहाँ पर ये थाला बनवाया कि मैं कल इसमें खाद दूंगा, तो उसी दिन रात को बारिश हो गई।
ये जो ताव है ये मैंने लगभग सत्रह दिन का दिया, अट्ठारहवें दिन इसमें बारिश हो गई। जो खोरा लगाना है और ताव देना है वो कम से कम 16 से 20 दिन का अवश्य होना चाहिए। अब इसमें हम क्या करें, कोई बात नहीं, कल मैं इसमें खेत में और अच्छी तरह चलने लायक हो जाएगा, खाद डलवाकर इन थालों को बंद करा दूंगा और इसमें मैं फ्लड से पानी लगाऊंगा। आप देखेंगे कि हस्त बहार के फूल अक्टूबर माह में शुरू होते हैं। ये देखिए, ये फूल शुरू हो गए और देखिए नींबू भी हो गए, लेकिन उतने फूल नहीं हैं जितने होने चाहिए थे। किसान साथियों, दो चार फूल आने से कभी कुछ नहीं होता, हमेशा बारह महीने नींबू के पौधे पर कोई ना कोई फूल आता रहता है। अब आपको क्या करना है मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा। किसान साथियों, जो आपके नींबू हैं, मैं अगले दिन इन नींबुओं को तोड़वाने वाला था, जो पक चुके हैं, बड़े नींबू हैं, इनको तोड़ लीजिए आप, इनको तोड़वा लीजिए। जो छोटे हैं उनको छोड़ दीजिए, जो बड़े नींबू हैं या पक चुके हैं इनको आप तोड़ लीजिए। और इनको तोड़कर आपने अक्टूबर माह में अवश्य ताव दिया होगा और आप इसमें थाला बनाकर खाद दीजिए। खाद की मात्रा कितनी देनी है ये हम अपनी पहली वीडियो में बता चुके हैं कि पाँच वर्ष और उससे बड़े पौधे में कितनी खाद देनी है और पाँच वर्ष से छोटे पौधे में उस मात्रा की आधी देनी है। इस पर लेख हमारी वेबसाइट Amazing Kisan dot com पर नींबू की बागवानी में पड़ा हुआ है, जो कि नावेद शेख ने लिखा है। अब आपको क्या करना है कि खाद देकर इसमें तीन बार फ्लड से पानी देना है। ये कार्य, ये पानी जो देना है ये पाँच पाँच दिनों के अंतराल पर देना है। यानी आज पहली बार पानी दिया है तो उसके पाँच दिन बाद छठे दिन फिर पा-, पानी दीजिए और उसके फिर ग्यारहवें दिन फिर पानी दीजिए। और आप देखेंगे जब ये ग्यारह दिन हो जाएंगे उस समय एक हमारी वीडियो आएगी। उस वीडियो में हम ये बताएंगे कि आपको किन चीज़ों का स्प्रे करना है। तब तक लगभग पंद्रह नवंबर आ जाएगा। जब उन चीज़ों का स्प्रे आप करेंगे तो वो पौधे की वेजिटेटिव ग्रोथ को रोकेंगी और उसमें फूल इंड्यूस करेंगी। ये होगी हमारी कोशिश प्रतिकूल समय में हस्त बहार लेने की, क्योंकि अब तक इन पर फूल आ जाने चाहिए थे और आप देखेंगे कि ये फूल शुरू भी हो चुके हैं कुछ, लेकिन उतने नहीं आएंगे। किसान साथियों, आप गर्मी में फसल ले सकते हैं, लेकिन वह दो बातों पर निर्भर करती है।
एक सितंबर माह में अगर बारिश हो गई तो उस पर निर्भर करेगी, और एक जिन क्षेत्रों में उत्तर भारत के जनवरी में और दिसंबर में पाला पड़ता है या फरवरी में पाला पड़ता है तो उससे पैदावार पर बहुत असर पड़ता है। आइए मैं अब आपको सुनवाता हूँ कि जब सितंबर में बारिश हो तो हस्त बहार पर नवेद शेख क्या कहते हैं।
नींबू में हस्त बहार की तैयारी के लिए हम प्रतिवर्ष सितंबर माह में नींबू के पौधों में ताव देते हैं, खाद देते हैं और तीन बार फ्लड इरिगेशन करते हैं। लेकिन इस वर्ष असमान बारिश हो जाने के कारण सितंबर माह में हम इस कार्य को समय पर नहीं कर पाए। इसके लिए त्यागी जी ने इस वीडियो में बताया है कि हस्त बहार को हम किस तरह अक्टूबर माह में भी ले सकते हैं। अक्टूबर माह में भी आपको पौधों को ताव देना है, पंद्रह से बीस दिन का ताव देना है, उसके बाद खाद देना है, उसके बाद फ्लड इरिगेशन करना है। खाद की जो मात्रा है वो अमेजन किसान वेबसाइट पर मेरे द्वारा लेख में बताई गई है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। फिर इसके बाद आपको नवंबर माह में हम कुछ स्प्रे बताएंगे जिससे नींबू के पौधों पर फ्लावरिंग कैसी आपको लेना है।
आपने अभी नवेद शेख को सुना और उनके यहाँ भी बारिश हुई है, वह भी वही कार्य करेंगे जो कार्य मैंने आपको बताए हैं, और उसके बाद जो कार्य मैं आपको पानी देने के बाद बताऊंगा वो वही कार्य करेंगे। और अगर आप सही ढंग से कार्य करेंगे तो निश्चित रूप से आपको 50% से अधिक सफलता मिलेगी। किसान साथियों, ये था हमारा प्रतिकूल समय में नींबू की हस्त बहार लेने का वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।